Hello beautiful souls, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ जो कि January 2024 के लिए है। आज की रीडिंग Pisces यानी कि Meen Rashi वाले लोगों के लिए है। First of all happy new year to all of you. ये जो नया साल है 2024, ये आप सबके लिए बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए। जो चीज़ें आप 2023 में हासिल नहीं कर पाए हैं वो सभी चीज़ें आप 2024 में हासिल कर पाएँ। आपकी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण हों, आपके घर में सुख शांति समृद्धि का वास हो, आपकी हेल्थ बहुत अच्छी रहे, आप इमोशनली पर्सनली बहुत अच्छे से ग्रो करें, यही मेरी मनोकामना है ईश्वर से आप सबके लिए। आज की रीडिंग एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, सो ये रीडिंग कहीं ना कहीं आप सबके साथ रेजोनेट ज़रूर होगी। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। इस रीडिंग को आप सन राइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका ज़ोडिएक है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। सो आइए जानते हैं Pisces पीपल, ये नया साल, ये जो पहला महीना है नए साल का, ये January का जो मंथ है वो जनरल एनर्जीज के टर्म्स में आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। इस मंथ की जो जनरल एनर्जीज हैं वो आपके लिए किस तरह की रहने वाली हैं, आइए जानते हैं। ये महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए किस तरह का होगा, आइए जानते हैं Pisces पीपल, ये महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए किस तरह का रहने वाला है। तो यहाँ पर नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, then is सिक्स ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, देन इज द सन का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is the high priestess का कार्ड है। The next card is four of cups का कार्ड है, then is eight of swords का कार्ड है, then is eight of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर जस्टिस का कार्ड है। देखिए पाइसेस पीपल, आप लोग बेहतर जानते होंगे कि आप एक वाटर साइन पर्सनालिटी हैं और इस पूरे मंथ में आप अपने एलिमेंट के अकॉर्डिंग ही एक्ट करने वाले हैं। उसी तरीके से आप इमोशनल रहेंगे, उसी तरीके से आप बहुत सारी चीज़ों को लेकर सेंसिटिव रहेंगे जो कि आपके एलिमेंट के करेक्टरिस्टिक्स हैं। बट इस मंथ में ना आप एक चीज़ महसूस करेंगे कि आपके साथ न्याय हो रहा है, ठीक है। आपके बहुत सारे सवाल ईश्वर से अक्सर होते होंगे कि आपके साथ जस्टिस कब होगा, आप अपने जीवन में न्याय होता हुआ कब देखेंगे, कब आपके जीवन में उस तरह का बैलेंस आएगा जो आप डिजर्व करते हैं। इस महीने में वो चीज़ होने जा रही है। आपको अपनी लाइफ को लेकर प्रैक्टिकल रहने की ज़रूरत है और अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है ना तो वो भी इस मंथ में आपकी फेवर में आता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। इस महीने में अपनी चीज़ों को लेकर फोकस रहिएगा, अपने लिए स्टैंड लीजिएगा, हर सिचुएशन की हर साइड को जानने की कोशिश कीजिएगा और इस मंथ में आपको अपनी इंटीग्रिटी मेंटेन करनी है। मतलब आपको एक लाइन ड्रॉ करनी होगी सबके लिए कि कोई आपसे किस हद तक बात कर सकता है और किस तरह की बात कर सकता है, ठीक है। ये एनर्जीज हैं। द नेक्स्ट इज यहाँ पर नाइट ऑफ अर्थ का कार्ड है। इस महीने में मुझे आप अपने काम के प्रति, अपनी चीज़ों के प्रति, अपने Career के प्रति, अपनी लाइफ के प्रति बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेड नज़र आ रहे हैं। आप बहुत लॉयल्टी के साथ हर एक काम करने वाले हैं। अपनी मेहनत को लेकर आप बहुत ही ज़्यादा प्रोटेक्टिव नज़र आ रहे हैं। काफ़ी एप्रीहेंशन की एनर्जीज में भी आप रहने वाले हैं। मतलब चीज़ें अभी वैसे होंगी भी नहीं और नेगेटिव चीज़ें आप पहले ही सोच लेंगे। एप्रीहेंशन की एनर्जी से आपको बचना है। कोई भी एक्शन लेने से पहले थोड़ा केयरफुली प्लान कीजिएगा, फिर एक्शन लीजिएगा। हर एक डिटेल पर आपको फोकस करने की ज़रूरत है। परफेक्ट टाइमिंग की वेट कीजिएगा। कोई गार्डियन एंजल इस मंथ में आपको सपोर्ट करने वाले हैं। इस मंथ में आपकी लाइफ के अंदर जो भी चीज़ें होंगी वो बहुत अचानक से होंगी, ठीक है। आपको पता भी नहीं लगेगा कि ऐसे भी ये चीज़ हो सकती थी और वो हो जाएगी। इस मंथ में आपको मेडिटेशन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस मंथ में आपको कोई भी एक्शन लेने से पहले थोड़ा सा सोच विचार करना है, बिकॉज ये चीज़ का ध्यान रखिएगा कि एक्शन का रिएक्शन भी होगा। अपने इंट्यूशन के ऊपर आपको फोकस रहना है।
अपनी इंट्यूशन की आवाज़ को सुनना है और अपनी समझदारी का बहुत अच्छे से उपयोग आपको करना है। यहाँ पर सिक्स ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। इस महीने में आपका चैलेंज भरा वक्त खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। चीज़ें आपके लिए बहुत अच्छे तरीके से निकल कर आएंगी। अगर आप अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर रहे थे तो वो स्ट्रगल भरा वक्त खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। आपके जीवन में शांति स्थापित होती हुई नजर आ रही है। अगर आप बीमार रहे हैं तो वो बीमारी खत्म होती हुई नजर आ रही है। इस महीने में आप ट्रैवल कर सकते हैं। अगर आप अपनी ट्रांसफ़र एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो वो चीज़ हो सकती है। फॉरेन लैंड्स जाना चाहते हैं तो वो भी चीज़ पॉसिबल है। लेकिन मुझे ऐसा नज़र आ रहा है अंदर ही अंदर ना आप कोई एनर्जी मिस करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि कुछ कमी ज़रूर है, ठीक है। अपने आप को उस एनर्जी से आपको बचाना है। अगर आप अपनी उदासीनता में ही खोए रहेंगे तो लाइफ में जो मैजिकल अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है वो नहीं मिल पाएगी। आप वो पॉइंट मिस कर जाएंगे। आपको अपनी लाइफ की डिस्ट्रैक्शन से हटना है पीछे, अपने आप को डिस्ट्रैक्टेड नहीं रखना है, अपने आप में डिसकंटेंटमेंट और बोर्डम की एनर्जी को प्रिवेंट करना है। अपनी ही दुनिया में खोए रहेंगे तो जो कुछ अच्छा आपके साथ हो सकता है वो भी नहीं हो पाएगा। इसलिए अपनी लाइफ को लेकर थोड़ा सा एक्टिव रहिएगा। यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। इस महीने में कुछ गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है। आपको कोई ऐसी खबर खबर मिलेगी जिसको आप इंजॉय कर पाएंगे। किसी की एंगेजमेंट की न्यूज़ हो सकती है, किसी की शादी की न्यूज़ हो सकती है, ठीक है, प्रेगनेंसी की न्यूज़ हो सकती है, या फिर आपकी पढ़ाई के रिगार्ड में कोई अच्छी न्यूज़ हो सकती है। डिवाइन को थैंक यू कहना मत भूलिएगा। और जो आपके इमीडिएट फैमिली वाले हैं उनके साथ अपनी इस गुड न्यूज़ को शेयर कीजिएगा, क्योंकि दूसरे लोगों को तो शायद इस चीज़ से जेलसी हो सकती है। इस मंथ में कोई बाहर की थर्ड पार्टी भी आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंटरफेयर करती हुई मुझे नज़र आ रही है। किसी को इतना ज़्यादा इंटरफेयर आपको अपनी लाइफ में नहीं करने देना है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर एट ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। इस मंथ में आपका कॉन्फिडेंस वापस आता हुआ नज़र आ रहा है। आपको ये फील होगा कि आप अपनी लाइफ में उतना ज़्यादा ट्रैप नहीं थे जितना आप अपने आप में फील कर रहे थे। आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो ख़त्म होता चला जा रहा था, लेकिन इस मंथ में वो सेल्फ कॉन्फिडेंस आप रीगेन कर पाएंगे। और आपको किसी भी चीज़ को एक्शन में लाने से पहले थोड़ा सी प्लानिंग करनी है। एक्शन लेने से घबराना नहीं है। अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको खुद उठानी है। यहाँ पर एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आप मेहनत तो बहुत ज़्यादा करने वाले हैं और उस मेहनत का फल भी मिलेगा, लेकिन अगर आप अपने करियर में कोई चीज़ चेंज करना चाहते हैं या कोई नई चीज़ सीखना चाहते हैं तो इस मंथ में आप डेफिनेटली सीख सकते हैं। हर एक चीज़ की डिटेल में जाने की कोशिश कीजिएगा, आपकी स्किल्स आपके काम आएंगी। यहाँ पर द सन का कार्ड है। इस मंथ पे मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपके अंदर से जो भी नेगेटिविटी है, एक तो आप उसे बाहर निकाल पाएंगे, उसे ओवरकम कर पाएंगे, अपनी लाइफ में सक्सेस, आपको जॉय मिलता हुआ नज़र आ रहा है। आपके लिए बहुत मैजिकल अपॉर्चुनिटीज़ होंगी जहाँ पर आपको बिल्कुल अंधकार नज़र आ रहा था, वहाँ पर रे ऑफ होप आपको नज़र आएगी। आपके प्लान्स बहुत परफेक्टली काम करेंगे। डिवाइन को थैंक यू कहना मत भूलिएगा। ओके, सो आई होप आपको आपकी जनरल एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। पाइसेस पीपल, आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपकी love लाइफ के लिए क्या लेकर आ रहा है। इस मंथ में आपकी love लाइफ की एनर्जीज किस तरह की रहने वाली हैं। ये महीना आपकी love लाइफ के लिए किस तरह का होगा। पाइसेस पीपल, आइए जानते हैं ये महीना आपकी love लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। आइए जानते हैं। तो यहाँ पर टेन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। The next card is queen of fire का कार्ड है। The next card over here is awakening का कार्ड है। The next card is the chariot का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is release का कार्ड है। The next card over here is six of fire का कार्ड है। The next card is five of pentacles का कार्ड है। And bottom of the deck पर टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो सबसे पहले पाइसेस पीपल, हम उन लोगों के बारे में बात करेंगे जो अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है। थर्टीन्थ ऑफ January तक आप अपने पार्टनर को चेज करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। आपको अंदर से बिल्कुल यकीन होगा कि आप इस रिलेशनशिप को खूबसूरत बना पाएंगे, आप इस रिलेशनशिप को मजबूत बना पाएंगे, लेकिन थर्टीन्थ ऑफ January तक आपको इस चीज़ की रियलाइजेशन हो जाएगी कि अपने पार्टनर के पीछे पीछे भागने का आप कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, आपके पार्टनर अपनी लाइफ में स्टक हैं और आप उन्हें उस स्टक जोन से बाहर नहीं निकाल सकते हैं। आपको ये फील होगा। आपको जो ये जगलिंग एनर्जीज हैं स्टार्टिंग में तो तेरह दिन परेशान करने वाली है, उसके बाद आप एक फैसला बना लेंगे कि आपको अपने इस रिलेशनशिप से बाहर निकलना है। ये आपका फैसला बिल्कुल सही होगा, क्योंकि अगर आप इस रिलेशनशिप में इसी तरीके से फंसे रहेंगे और सिर्फ अपने पार्टनर का इंतज़ार करते जाएंगे तो आपके पार्टनर वैसे भी आपके पास नहीं आने वाले हैं। आपको इस बात की भी रियलाइजेशन होगी कि आपके पार्टनर ने ना अपनी तरफ से इस रिलेशनशिप को ख़त्म कर दिया है। तो नेगेटिविटी को इस रिलेशनशिप में आपको रिलीज़ करना है। आप थर्टीन्थ के बाद इतना ज़्यादा डिटर्मिन्ड हो जाएंगे कि आपको ऐसा फील होगा कि अब आपको अपनी लाइफ का चार्ज अपने हाथ में लेना है, आपको अपने पार्टनर के पीछे नहीं भागना है। आप एक नई डायरेक्शन में थर्टीन्थ के बाद मुझे मूव करते हुए नज़र आ रहे हैं, जहां पर आप अपने तरफ से इस रिश्ते को ख़त्म कर देंगे। आपकी जगलिंग एनर्जीज भी उसके बाद ख़त्म होती हुई मुझे नज़र आ रही हैं। आपका खुद का मन नहीं होगा कि अब आप अपने पार्टनर के साथ किसी तरीके से कॉन्टैक्ट जोन में जाएं। आप खुद अंदर से ये फील करेंगे कि अब इस रिश्ते को आपको छोड़ देना चाहिए और आप ना एक ऐसी डायरेक्शन में बढ़ने वाले हैं जहां पर आपके अपनों का साथ आपको मिलेगा। ठीक है, आपकी love लाइफ में आपके अपनों का साथ आपको मिलेगा। शायद आपके लिए कोई प्रपोजल आ जाए जो आपके अपनों की तरफ से हो और वहां पर आपकी मैरिज फिक्स हो सकती है। तो ये रिलेशनशिप तो इस मंथ पे मुझे ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है। जिन्होंने अभी तक अपने रिलेशनशिप के लिए एक्शंस ही नहीं लिए, तो आप ये देख लीजिएगा अब आपका अपना मन इस रिलेशनशिप से उठ जाएगा, ठीक है। तो ये आपके लिए एनर्जीज रहने वाली है। अपने आप को इस रिलेशनशिप से और ज़्यादा अटैच करने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि इस महीने में मुझे ऐसा भी नज़र नहीं आ रहा है कि अगर आप इस रिलेशनशिप पर काम करें तो ये बेहतर हो पाएगा, नहीं हो पाएगा ये बेहतर, आपको छोड़ना पड़ेगा ये रिलेशनशिप इसी मंथ में। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में जो अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में हैं। इस महीने में स्टार्टिंग में आपको ये फील होगा कि आपके जो पर्सन है ना वो आपकी तरफ ध्यान दे रहे हैं। आप ये फील करेंगे कि आपके पार्टनर ना अपने आप में बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, वो अपने करियर और आपके साथ बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतेगा आपको ये फील होगा कि आपके पार्टनर को ना इस चीज़ से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है कि लोग उनके बारे में क्या कहते हैं, समाज उनके बारे में क्या कहता है, उनका सोशल स्टेटस क्या है, इस चीज़ से उनको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है, ठीक है। तो आप ना उनसे थोड़ा सा साइड हो जाएंगे, आप जगलिंग मोड पर आ जाएंगे। आपको ये समझ नहीं आएगा कि आपको ऐसे इंसान के साथ रहना भी चाहिए कि नहीं जिसको इमोशनली तो किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। आप अपने पार्टनर को ये चीज़ समझाने की कोशिश भी करेंगे कि आप क्या सोचते हैं, लेकिन आपके पार्टनर उस चीज़ को बिल्कुल भी कंसीडर नहीं करने वाले हैं। आपको अपने पार्टनर से इस तरह की कोई उम्मीद नहीं होगी, लेकिन फिर भी आपके पार्टनर आपको एक स्टक जोन में लाकर खड़ा कर देंगे। फिर आपको ऐसा लगेगा जब वो अपनी ज़िंदगी के बारे में सोच रहे हैं तो आपको भी अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचना चाहिए, शायद ये रिश्ता यहीं तक का था। और आप इस रिलेशनशिप से दूर हटते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि आपको ये फील होगा कि आपके जो पार्टनर है वो इस रिलेशनशिप को ख़त्म कर चुके हैं। आपके पार्टनर एक्चुअली ऐसा क्यों कर रहे हैं ये आपको जानने की ज़रूरत है, बट मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि आपको ऐसा कुछ फील होगा कि आपको जानना चाहिए, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा कि आपकी भी सेल्फ रिस्पेक्ट है, आपको खुद से प्यार है। आप कब तक अपने पार्टनर के पीछे ऐसे ऐसे घूमते रहेंगे, आप कब तक अपने पार्टनर को चीज़ें समझाते रहेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि इस रिलेशनशिप का शायद टाइम पीरियड इतना ही था, अब आपको इस रिलेशनशिप के बारे में और ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए, ठीक है। तो आप खुद इस रिलेशनशिप से एक ब्रेकअप करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। अपने पार्टनर से आप थोड़ा टाइम मांगेंगे, आपको ऐसा लगेगा कि नहीं ये काम नहीं करेगा, आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो आपके लिए कुछ इस तरह की एनर्जीज हैं, थोड़ा समझदारी से काम लीजिएगा, हिस्ट्री डिसीजन मत बनाइए। जल्दबाजी में लिए गए जो डिसीजंस होते हैं वो कई बार हमारी लाइफ के ऊपर एक बहुत गलत इम्पैक्ट डाल देते हैं, थोड़ा सोच समझ कर डिसीजन बनाइएगा। ओके, सो अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो लोग single हैं।
इस महीने में आपका कोई लव अफेयर तो बनता हुआ मुझे नज़र नहीं आ रहा है किसी के साथ, लेकिन हाँ किसी और की तरफ से आपके लिए कोई रिश्ता आता हुआ ज़रूर नज़र आ रहा है, वो भी ऐसा कोई पर्सन जिससे आप पहले बात किया करते थे लेकिन अब आप उस पर्सन के साथ कम्युनिकेशन टर्म्स में नहीं है। वो पर्सन अचानक से आपकी फैमिली के साथ कम्युनिकेशन टर्म में आएगा, मतलब कोई रिलेटिव है ये जिसके साथ अचानक से आप लोगों की बातचीत होनी शुरू हो जाएगी और वो पर्सन आपके लिए कोई रिश्ता लेकर आएगा। ये रिश्ता आपके लिए बेहतर होगा, लेकिन उस पर्सन का कोई पास्ट उस पर्सन के साथ जुड़ा हुआ होगा जिस पास्ट से वो पर्सन अभी निकलने की कोशिश कर रहा होगा, ठीक है। तो अगर आपको उस पर्सन के पास से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप उस पर्सन के साथ जुड़ सकते हैं। अगर आप उस तरह के पर्सन हैं जिसको पास्ट से बहुत ज़्यादा मतलब है तो आप इस पर्सन के साथ जुड़ने की कोशिश मत कीजिएगा, because फिर आपका लड़ाई झगड़ा हो सकता है। इस पर्सन के जो ज़ोडिएक साइन यहाँ पर मुझे नज़र आ रहे हैं वो एरीज, लियो, सैजिटेरियस हैं। ओके, सो आई होप आपको आपके लव लाइफ की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। आइए पाइसेस पीपल, अब हम जानते हैं कि ये महीना आपके करियर के लिए क्या लेकर आ रहा है। इस महीने में आपके करियर की एनर्जीज किस तरह की रहने वाली हैं, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का होगा, आइए जानते हैं पाइसेस पीपल, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपके करियर की एनर्जीज किस तरह की होंगी। तो पहला कार्ड है एस ऑफ कप्स का कार्ड है, then is page of cups का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is king of fire का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is ten of pentacles का कार्ड है। The next card is king of cups का कार्ड है। The next is knight of fire का कार्ड है। The next card is nine of pentacles का कार्ड है। And bottom of the deck पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। देखिए, इस महीने में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपके करियर में होने जा रही है वो है इमोशनल सेटिस्फेक्शन। आप अपने करियर में अपने आप को इमोशनली काफ़ी सेटिस्फाइड महसूस करेंगे। जिस तरह का आप अपना करियर चाहते हैं उस तरह का आपका करियर बनता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। बट आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहने वाले हैं कि कौन सा पर्सन आपके बारे में क्या बात कर रहा है, ये चीज़ का इफ़ेक्ट आपको बहुत ज़्यादा पड़ेगा। आपको बिल्कुल इफ़ेक्ट पड़ना नहीं चाहिए, इस चीज़ को आपको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। इस महीने में आप अपने ऑफिस की कुछ पार्टीज़ अटेंड करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। इस महीने में अपने करियर को लेकर थोड़ा फोकस्ड रहिएगा एंड आप बहुत मोटिवेशन के साथ अगर आगे बढ़ेंगे तो करियर में किसी तरीके की कोई ब्लॉकेज नहीं आने वाली है। अपने करियर में आपको ना अपनी जो भी आपके जज्बात हैं या जो भी आप फील कर रहे हैं अपने Career के रिगार्ड में, वो आपको खुलकर कहना है, ठीक है। और फ्यूचर को दिमाग में रखते हुए डिसीजंस बनाने, अपने विजन को क्लियरली कम्युनिकेट करना है, सेंसिटिव नहीं रहना है इतना। आपके Career में मुझे इस बार बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट होती हुई नज़र आ रही है। फाइनेंशियली आप काफ़ी सिक्योर्ड महसूस करेंगे, अपनी फैमिली के लिए, खुद के लिए आप बहुत कुछ कर पाएंगे, ठीक है। अपने रिटायरमेंट के बारे में भी आप कुछ प्लानिंग्स करते हुए नजर आ रहे हैं, जैसे कि आप लॉन्ग टर्म कोई फाइनेंशियल प्लानिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। इस मंथ में आप अपने इमोशंस को किसी के सामने व्यक्त नहीं करेंगे। जैसे आप इमोशनली कंटेंटेड फील करेंगे ना, बहुत खुश होकर आप काम करेंगे, लेकिन आप किस तरह की फीलिंग रख रहे हैं ऐसा आप किसी के साथ नहीं शेयर करने वाले हैं, क्योंकि आपको लोगों के ऊपर शक रहेगा। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपके अराउंड कुछ ट्रस्टवर्दी लोग हैं जिनसे आप अपने दिल की बात कह सकते हैं, ऐसा आपको कुछ भी फील नहीं होने वाला है। इस महीने में मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आप ना अपने Career को लेकर काफ़ी ज़्यादा पैशनेट रहेंगे, आप काफ़ी कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ने वाले हैं। आप एक रेस्टलेसनेस की एनर्जीज में रहेंगे क्योंकि आपको ये भी करना है, आपको वो भी करना है, ऐसी फीलिंग आपको होगी। Career के अंदर कुछ ऐसा चेंज होगा जिसमें आपको इमीडिएटली अटेंशन पे करने की ज़रूरत है। अपने इंट्यूशन पर ट्रस्ट रखिएगा, फोकस्ड रहिएगा, निरंतर आगे बढ़ते रहिएगा, ठीक है। आप अपने Career में अच्छा करेंगे तो इस वजह से आप अपनी लग्जरीज पर भी मुझे पैसे स्पेंड करते हुए नजर आ रहे हैं। काफ़ी कंटेंटमेंट की एनर्जीज आपको फील होंगी। आप अपनी फैमिली के लिए कुछ लग्जरियस कुछ आइटम्स खरीद सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप अपने finances के बारे में किसी से भी कुछ शेयर नहीं करने वाले हैं। ये एनर्जीज भी यहाँ पर बिल्कुल क्लियर है। ओके, सो आई होप आपको आपके Career की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। बिजनेस आपका अच्छा चलने वाला है, जॉब में कंटेंटमेंट मिल रही है, बिजनेस में भी कंटेंटमेंट मिलेगी आपको, और जिनके पास जॉब नहीं है आपकी नई जॉब लग सकती है। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात करते हैं ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। पाइसेस पीपल, ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। पाइसेस पीपल, ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। तो पहला कार्ड है यहाँ पर नाइन ऑफ फायर का कार्ड है, देन इज द एम्परर का कार्ड है, the next card is five of fire का कार्ड है and bottom of the deck पर रिलीज का कार्ड है। इस महीने तो अपनी हेल्थ को लेकर आप खुद काफ़ी फोकस्ड रहेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि आपको अपनी हेल्थ को प्रायोरिटाइज करना चाहिए। अगर हेल्थ ही ठीक नहीं होगी तो बाकी चीज़ें आप अपने जीवन में क्या कर पाएंगे। आप बहुत लॉजिकली अपनी हेल्थ को अच्छा बनाते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। अपनी हेल्थ को लेकर आप बिल्कुल भी ढील नहीं बरतने वाले हैं। आप बल्कि अपना स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे कि आपको अपनी हेल्थ किस तरह से अच्छी रखनी है। अपने आसपास वाले लोगों से डिस्कस करेंगे, अपनी फैमिली वाले लोगों से डिस्कस करेंगे और जो सिचुएशन आपकी हेल्थ को ख़राब कर रही हैं या जो सिचुएशंस की वजह से आपको स्ट्रेस ज़्यादा होता है, उन सिचुएशंस को आप खुद अपनी लाइफ से रिलीज़ करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उसका बैड इम्पैक्ट आपको आपकी हेल्थ पर साफ नज़र आएगा। ओके, सो आई होप आपको आपकी हेल्थ की एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहने वाला है। क्या इस महीने में आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर पाएंगे? क्या इस महीने में आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? आइए जानते हैं ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का होगा। यहाँ पर स्ट्रेंथ का कार्ड है, the next is knight of fire का कार्ड है, देन इज ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है, the next is the wheel का कार्ड है, the next card over here is nine of pentacles का कार्ड है, एट ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पर, then is king of cups का कार्ड है and bottom of the deck पर पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। सो, अगर हम बात करें आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग की, मनी की टर्म्स में आप डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन पास्ट में जिस तरह की आपने इन्वेस्टमेंट की थी उसके कंपैरेटिव अपने तरीकों में बदलाव लाने की आपको ज़रूरत है। ये महीना अच्छा है आपके मनी की टर्म्स में इन्वेस्टमेंट के लिए, लेकिन पास्ट की चीज़ों से आपको सीख कर आगे बढ़ना चाहिए। हो सकता है सामने से कोई पर्सन आपको बताए कि आपको यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहिए, उस पर्सन की बात सुन लीजिएगा, वो पर्सन आपको सही गाइडेंस देने वाला है। उस पर्सन की गाइडेंस से आप एक सही जगह पर एक अच्छा अमाउंट इन्वेस्ट कर पाएंगे। ठीक है, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं, एफडी खोलना चाहते हैं खोल सकते हैं, ठीक है, आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर सकते हैं, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, और भी जहां पर आप करना चाहें बिल्कुल कर सकते हैं, और किसी की एडवाइस पर डेफिनेटली आप कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ आपके ड्रीम हाउस की, तो आप ड्रीम हाउस डेफिनेटली अपना बना सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता है कि अगर आप अपना नया घर बनाना स्टार्ट करेंगे तो इसी मंथ में कर पाएंगे। हो सकता है आप लैंड लेकर रख लें, उससे नेक्स्ट मंथ में आप स्टार्ट करें। अगर बना बनाया घर लेना चाहते हैं उसकी संभावनाएं यहाँ पर कम है। वो घर या तो आपको पसंद ही नहीं आएगा या वो फाइनल नहीं हो पाएगा, ठीक है। और अगर आप फ्लैट लेना चाहते हैं वो भी नहीं हो पाएगा। शॉप लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं, गैराज लेना चाहते हैं डेफिनेटली ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो आई होप आपको आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी पाइसेस पीपल। आइए अब हम जानते हैं जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का रहने वाला है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, एक कार्ड नीचे गिर गया है, let me pick up that card for you.
आइए देखते हैं। तो यहाँ पर है द व्हील का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is six of cups का कार्ड है। The next card over here is seven of swords का कार्ड है। The next card is eight of pentacles का कार्ड है। The next is page of swords का कार्ड है। Then is king of cups का कार्ड है। The next card is page of cups का कार्ड है। And bottom of the deck पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिशन्स की तैयारी कर रहे हैं, इस महीने में आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है बिकॉज लक आपको फेवर करेगा। लेकिन पुरानी चीज़ें जो आपके पुराने मेथड्स पढ़ाई के रहे हैं वो चीज़ें आपको काफ़ी ज़्यादा परेशान करेंगी। आपको ऐसा लगेगा कि पहले तो आपको ये लगेगा कि वो मेथड मेरा ठीक है पढ़ाई करने का, लेकिन फिर आप ये फील करेंगे कि उस मेथड से आपको सक्सेस तो मिली नहीं, ठीक है। और आपको ये भी फील होगा कि आपके अंदर इतनी काबिलियत है कि आप ये एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं, तो पास में क्रैक क्यों नहीं हो पाया। ये चीज़ें भी आपको परेशान करेंगी। अपने लॉजिक्स के अकॉर्डिंग मूव कीजिएगा। इमोशनल होकर आपको मूव नहीं करना है, इमोशनल होकर फैसले नहीं लेने हैं, इमोशनल होकर पढ़ाई नहीं करनी है, ठीक है। हो सकता है कि जिस तरीके से अब आप पढ़ाई करने की कोशिश करें वो आपकी फैमिली को समझ ना आए, आपके पेरेंट्स को समझ ना आए कि आप करने की क्या कोशिश कर रहे हैं। अपनी फैमिली को किसी भी तरीके की कोई डीप एक्सप्लेनेशंस देने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो कुछ एडवाइस कर रहे हैं उनकी बात को सुन लीजिएगा। अपने इमोशंस को साइड पर रखकर अपने लॉजिक्स के इस्तेमाल अपने लॉजिक्स को इस्तेमाल करते हुए आप पढ़ाई कीजिएगा। अपनी पढ़ाई आप कैसे कर रहे हैं, कहाँ से आप अपने नोट्स तैयार कर रहे हैं, वो आपको किसी के साथ भी शेयर करने की ज़रूरत नहीं है। तभी आपको आपकी पढ़ाई में सक्सेस मिल पाएगी, तभी आपका ये एग्ज़ाम क्लियर हो पाएगा। अगर इमोशनली सोचते जाएंगे पहले भी नहीं हुआ अब भी नहीं होगा, या फिर आपको ऐसा लगेगा कि आप ये एग्ज़ाम देने के लायक ही नहीं हैं, तो ये चीज़ें गलत हैं आपके लिए। इस बार का रिज़ल्ट बहुत पॉजिटिव आ सकता है, बस मेहनत कीजिएगा। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं। सो, आइए अब हम जानते हैं कि इस महीने में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। आइए जानते हैं इस महीने में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। आइए जानते हैं what should be your mode of action. आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है पाइसेस पीपल, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर डिवाइन एल्केमी का कार्ड है। The next card is life force का कार्ड है। The next card is divine order का कार्ड है। The next card over here is hope का कार्ड है। The next card over here is higher learning का कार्ड है। And bottom of the deck पर हार्ट अवेकनिंग का कार्ड है।
देखिए, इस महीने में आपको अपने करंट चैलेंजेस से आगे बढ़ना है। आपको फोकस करना है कि आप अपने जीवन में क्या चाहते हैं, अपने डिज़ायर्स के ऊपर आपको फोकस करना है और अपने थर्ड आई चक्रा पर और अपने क्राउन चक्रा पर आपको मेडिटेट करना है। इस महीने में आपको वो करना है जो आपको लगेगा कि सही है। बहुत इंपॉर्टेंट लेसन आपके लिए अनफोल्ड हो रहा है इस मंथ में। इस मंथ में आपको अपने जीवन को ना बहुत खुलकर जीना है, अपने आप को एक पैशन में लेकर आना, मतलब अपने लाइफ को पैशनेटली जीने की कोशिश करनी है। ज़िंदगी को काटना नहीं है, ज़िंदगी को जीना है। और वेडनेसडे की मेरी एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। एंजलिक गाइडेंस मेरे दूसरे channel soul divine journey tarot पर आती है। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर होप का कार्ड है। इस महीने में आपको प्यार का चुनाव करना है, अपनी डिवाइन वर्थ को समझना है, सेल्फ लव आपको प्रैक्टिस करना है, अपने लिए लविंग थॉट्स का चुनाव जब आप करेंगे ना तो वो कॉन्फिडेंस लेकर आएगा आपके अंदर। और थर्सडे की मेरी एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो भी आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। यहाँ पर हायर लर्निंग का कार्ड है। अभी तक आपने अपने एक्सपीरियंस से बहुत कुछ सीखा है, लेकिन अभी आपको खुद के बारे में और चीज़ें समझना बाकी हैं, जानना बाकी है, तो इसलिए मेडिटेशन आपको ज़रूर करनी है और फ्राइडे को इत्र या परफ्यूम लगाना आपको नहीं भूलना है, ठीक है। और जब आप मेडिटेशन करेंगे जो आपको इंसाइट्स आएंगे उसे डीकोड करने की कोशिश भी आपको करनी है। हार्ट अवेकनिंग का कार्ड है। इस महीने में आपको अपने हार्ट चक्रा के ऊपर भी मेडिटेशन करनी है और इस महीने में गिव एंड टेक जो है डिवाइन के साथ या यूनिवर्स के साथ बैलेंस में होने वाला है, तो अपने आप को एक्सेप्टेंस की एनर्जीज के अंदर लेकर आइए। आपके साथ डिवाइन क्या कर रहे हैं, आपकी ज़िंदगी में ये सब कुछ क्या हो रहा है, इस पर आपको ज़्यादा क्वेश्चंस पूछने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो आपके लिए हो रहा है वो बेहतर हो रहा है। सो आई होप आपको आपका मोड ऑफ एक्शन क्लियर हो गया होगा। अपने आप को एक्सेप्टेंस की एनर्जीज में रखिएगा और वेडनेसडे और थर्सडे की एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस हैं, आइए जानते हैं। इस मंथ में डिवाइन आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर स्टेपिंग इनटू पावर का कार्ड है। The next card over here is wandering path का कार्ड है। The next card over here is चूजिंग योर पाथ का कार्ड है। The next card is rainbow blessings का कार्ड है। The next card over here is miracles का कार्ड है and bottom of the deck पर स्टेइंग फोकस्ड का कार्ड है। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि इस महीने में आपको अपनी पावर में आना है। आपके पास हर एक चीज़ को लेकर विजडम है, अपने विजडम का इस्तेमाल आपको करना है और स्ट्रांगली अपनी लाइफ में आगे की ओर बढ़ना, बल्कि दूसरों को रास्ता भी आपको इस मंथ में दिखाना है। आप जिस रास्ते पर चल रहे हैं उस रास्ते को लेकर आपको परेशान नहीं होना, अपनी जर्नी को एंजॉय करते रहिए और आगे की ओर बढ़ते रहिए। डिवाइन आपसे ये भी कहना चाहते हैं कि अपना पाथ चूज करते हुए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपके लिए हर एक चीज़ पॉसिबल है। तो अपने किस्मत को भी अंडर एस्टिमेट करने की कोशिश मत कीजिएगा, बस फोकस्ड रहिएगा। जितना ज़्यादा आप फोकस्ड रहेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा। जितना ज़्यादा आप फोकस्ड रहेंगे उतना ही जल्दी आप अपनी मंजिल को पा लेंगे। और डिवाइन आपको ये ब्लेसिंग्स दे रहे हैं कि बहुत जल्द आपके जीवन में चमत्कार होगा, आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ा मिरेकल होने वाला है जिससे कि आपकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल जाएगी। आपको रेनबो की सभी रंग की एनर्जीज को एंजॉय करने का मौका मिलेगा और जो भी डार्कनेस है आपकी ज़िंदगी की वो दूर हो जाएगी। ठीक है, so I hope Pisces people आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए-नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.